क्या वो मेन क्वालिटीज़ हैं जिसको आपको लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प किया है और एक किसी भी topper को हेल्प करता है एक बहुत ही अच्छे पोजीशन डिप्टी कलेक्टर या टॉप फाइव में आने के लिए, जो एकदम ही नेसेसरी है कि इसके बिना तो भाई आप नहीं निकाल सकते कोई भी एग्ज़ाम।
मुझे ऐसा लगता है कि जो अपनी तैयारी पे एक परसेंट का भी डाउट नहीं होना चाहिए किसी को, या फिर ये फीलिंग कभी नहीं आनी चाहिए कि ये ना करके कुछ और कर लूँ। और अपने आप पे भरोसा और अपने अपने आप को जानना बहुत ज़रूरी है कि मैं कर सकती हूँ, मुझसे हो जाएगा, या ठीक है थोड़ा समय लगेगा बट होगा ज़रूर। लगे रहना और इसको प्रेशर में नहीं लेना कभी भी कि मतलब जैसे ये वाला जो साल था मेरे लिए, मैंने, मुझे करते रहना है, करते रहना ऐसे थी, वन स्टेप एट वंस बोलते हैं जिसको, करते रहना है बस, करते रहना है, रुकना नहीं है, कंसिस्टेंसी जिसको कहते हैं, कंसिस्टेंटली बस करते रहे। अगर डिसाइड कर लिया है ये करना है तो फिर दूसरा कुछ सोचने का कोई ऑप्शन नहीं है, मतलब नहीं है।
तो आप रेगुलरली पढ़ते रहे, कभी कोई ब्रेक आया बीच में?
अब त्योहार आते ही हैं, ठीक है, और मेरी फैमिली तो मैंने सबको बताया हर चीज़ सेलिब्रेट करते हैं, तो दिवाली भी ज़ोर शोर से सेलिब्रेट होती है, होली, सब कुछ ज़ोर शोर से सेलिब्रेट होता है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं फेस्टिवल्स को कभी अपने शेड्यूल में काउंट नहीं करती थी कि होली के दिन भी मैं पढ़ूंगी या दिवाली के दिन भी मैं पढ़ूंगी, ऐसा कभी सोचती ही नहीं थी। माइनस हो जाता था अक्टूबर से दिवाली माइनस, दशहरा माइनस, ठीक है, वो धनतेरस माइनस, क्योंकि तैयारी मुझे ही करनी है, रंगोली मुझे ही डालनी है, पूरे लाइट्स मुझे ही लगाने हैं, तो मैं क्यों उस दिन को फालतू में काउंट करके फ्रस्ट्रेट हूँ कि अरे मेरी आज पढ़ाई नहीं हुई।
हम्म। हम्म।
दिवाली के दिन ओनली दिवाली, होली के दिन ओनली होली, यही होता था मेरा। जन्माष्टमी भी बहुत अच्छे से, मतलब जो फेस्टिवल्स आते थे उसमें मैं जी जान से सेलिब्रेट करती थी उसको।
और कोई डिस्ट्रैक्शंस जो आपको लगते हैं कि जो आपके प्रिपरेशन को हैम्पर करता है या आपको नहीं किया है तो जो बाकी लोगों को एस्पिरेंट्स को करता है, जैसे घूमना फिरना हो गया, शॉपिंग हो गया, मोबाइल चलाना हो गया, सोशल मीडिया हो गया, ये सब आपको इफेक्ट करते हैं, एक topper को इफेक्ट करते हैं कि नहीं?
हम्म। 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 <laughs> देखिए, शॉपिंग मैंने की है, मैं घूमने भी गई हूँ, सोशल मीडिया में मैं थी, ठीक है, और जो क्या बोला आपने <laughs> घूमना फिरना किया है मैंने, सब किया है, लेकिन वो मेरे अकॉर्डिंग होता था, मेरे अकॉर्डिंग कि मुझे कब फ़ोन चलाना है, मुझे कब घूमना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब मेरा मन होता था घूमने का तो मैं ज़रूर घूमती थी। मैं ही कॉल करके मेरे फ्रेंड्स को बोलती थी चलो यार घूम के आते हैं कहीं। उन लोग मुझे ऐसा कहते थे यार तू पढ़ यार, तू पीएससी वाली है, तेरे को हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे। मैं ही सामने से बोलती यार चलो यार घूम के आते हैं। तो मैं ही प्लान बना लेती थी घूमने का जब मुझे घूमना होता था। मुझे पता है कि हाँ ये मेरा एक स्लॉट खत्म हुआ पढ़ाई का, I can take a break, तो वो एक दिन मैं घूम के आ जाती थी। या फ्रेंड्स के साथ नहीं जा रही हूँ तो मम्मी पापा चलो यार रतन रतनपुर इतना पास है, रतनपुर घूम के आ जाते, थोड़ा मूड फ्रेश हो जाता था, तो मैं घूमने भी गई हूँ। शॉपिंग दीदी के साथ चली जाती थी, कभी कुछ लेना है तो ले लिया। उसके बाद ये हो गया। उसके बाद जैसे कि दोस्तों से बातचीत की है मैंने, करती रहती थी बीच बीच में, बिना दोस्तों के जीवन अच्छा नहीं है बिल्कुल भी। और मेरे दोस्त इतने अच्छे भगवान की कृपा से बहुत अच्छे दोस्त मुझे मिले हैं, हमेशा मोटिवेट किया मुझे उन्होंने। मतलब जब मैं अपने ऊपर थोड़ी डाउटफुल हो जाती थी तो वो लोग मुझे कहते थे डीसी तो तू बनी रही है, तू डीसी बन रही है, तेरे को कोई रोक नहीं सकता। और मैं ऐसा सोचती रहती थी कि हो गया होगा, ये तो कैसे सब बोल देते हैं, पर वो लोग हमेशा मेरे साथ रहते थे पूरी तैयारी के दौरान। तो मुझे ऐसा लगता है कि कोई एक ऐसा स्ट्रिक्ट रूल नहीं है कि एकदम आइसोलेट होके एक रूम में बस पढ़ते रहना है पूरे समय, किसी से बात नहीं करनी है, मिलना नहीं है, घूमना नहीं, ये कोई रूल नहीं है। आपको अगर कोई चीज़ करनी अच्छी लगती है वो ज़रूर करिए, पर बैलेंस करके करिए, अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग करिए। आपको पता होना चाहिए कि आप कितना समय दे रहे हो, उसके नेक्स्ट आवर में आपको क्या करना है। फिर जैसे एक दिन अगर मैं मूवी भी देखने गई हूँ मैं, ठीक है, जो मूवी मुझे देखने का मन हुआ है, जैसे मैं मार्वल्स की मूवी देखती थी तो मूवी आई है तो मैं देख के आती थी, अपने कज़न लोगों के साथ जाके देख के आया मैंने मूवी।
हम्म।
लेकिन मूवी देख के आने के बाद, हाँ ठीक है देख के आ गए, हाँ कल सुबह उठ के मुझे ये टॉपिक करना है, ये सब्जेक्ट करना है, ये ये करना है, वो फिक्स रहता था। अगले दिन फिर से शुरू।
फिर भी आपको ये नहीं लगा कि इंग्लिश मीडियम से सीजीपीएससी ये एक बहुत डिफ़िकल्ट चीज़ लगती है लोगों को, क्योंकि आपके पास पूरा मटेरियल मोस्टली अगर आप देखोगे तो अच्छे लेवल पे पहुँच चुका है हिंदी मीडियम में, पर इंग्लिश मीडियम में उतना एनरिच नहीं हुआ है, आप ही को ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है।
हम्म। हाँ। हम्म हम्म। हाँ।
तो पहली बार शायद ये थॉट आया होगा जब आप स्टार्ट कर रहे होंगे, फिर उसके बाद आपने उसको कैसे ओवरकम किया?
हम्म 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 हम्म। जब पहली बार मैंने सी जी पी एस सी की तैयारी शुरू की थी ना, तो मैंने एक दो लोगों से पूछा था कि कौन से मीडियम में देना चाहिए पेपर, तो उन लोगों ने बोला मटेरियल तो सारा हिंदी में ही है। कुछ ऐसे लोग थे जो, जैसे इंजीनियरिंग में क्या होता है कि सब कुछ इंग्लिश में पढ़ना होता है तो ऑटोमेटिकली इंग्लिश मीडियम हो जाते हैं जो हिंदी मीडियम वाले भी होते हैं।
हम्म। हम्म।
तो कुछ लोगों ने जो मेरे कॉलेज के सीनियर्स जो तैयारी कर रहे थे, उन लोगों ने बोला कि हम तो हिंदी में ही दे रहे हैं यार, क्योंकि मटेरियल इंग्लिश में अवेलेबल नहीं है, हम तो हिंदी में दे रहे हैं। मुझे ना हिंदी में बहुत ज़्यादा लिखने, या मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूँ हिंदी में लिखने में, कि मेरी जो वोकेबुलरी होती है ना, एक अच्छी शब्द की जो शैली होती है, मेरी हिंदी में बहुत अच्छी नहीं थी।
हम्म हम्म।
तो मुझे ये समझ में आ गया था कि मीडियम तो मेरा इंग्लिश ही रहेगा, अब मैं क्या करूँ, तो क्या करूँ, तो फिर मटेरियल तो सारे हिंदी में अवेलेबल है, तो जो इंडिया वाला पोर्शन है उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, क्योंकि उसकी इंग्लिश के जो ऑल इंडिया लेवल के, के जो बुक्स अवेलेबल हैं उसको पढ़ के मैंने आराम से वो हो, हो जा रहा था। हाँ, लेकिन अब जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं उनके मटेरियल जब आप सी जी पी एस सी को लेके देखेंगे तो मोस्ट ऑफ the material सब हिंदी में थे। तो मैंने ये किया कि थोड़ा सा ट्रांसलेशन की प्रैक्टिस मैंने कर ली थी। इतना मैंने पढ़ लिया था इंग्लिश की बुक्स को, जैसे कि N C R T ancient के लिए पढ़ ली थी। तो जब एन सी आर टी आप पढ़ लेते हो ना, तो आपको लैंग्वेज, हर सब्जेक्ट की अपनी एक लैंग्वेज है, हिस्ट्री लिखने की अपनी एक लैंग्वेज है, पॉलिटी की तो डेफिनेटली है, ठीक है, तो ज्योग्राफी के अपने टर्मिनोलॉजीज हैं। तो जब इंग्लिश के जो मटेरियल्स अवेलेबल होते हैं उनको जब आप अच्छे से रीड कर लेते हो ना, तो जो भी हिंदी का मटेरियल है उसको ट्रांसलेट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। तो मैंने क्या किया था, बस वो मटेरियल था मेरे पास तो मैं उसके वर्ड्स ऊपर लिख देती थी एक रीडिंग में, एक रीडिंग में मैंने वर्ड्स ऊपर लिख दिए। अब नेक्स्ट रीडिंग में क्या करती थी, ये पढ़ के मुझे क्या समझ में आया है वो मैं उसी के ऊपर एरो करके उसको मेंशन करती थी कि ये पॉइंट, ये पॉइंट, ऐसे चार पॉइंट्स बना दिए मैंने। अब यही चार पॉइंट्स मेरे हंड्रेड वर्ड्स, मेरे सिक्सटी वर्ड्स, मेरे थर्टी वर्ड्स, सब में यही चार पॉइंट को ही मुझे एक्सपांड एंड कॉन्ट्रैक्ट करना है।
ओके ओके।
ऐसे मैनेज किया मैंने।
हम्म।
तो कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि अलग से सिनॉप्सिस बनाए कि नहीं बनाए, या आपने बनाया था या नहीं बनाया था, तो मैंने ना मटेरियल एक्सपांड नहीं किया बहुत ज़्यादा अपना।
हम्म।
जो मटेरियल मेरे पास था उसी में मैं या तो पेजेस अटैच कर देती थी। कई बार ऐसा होता था कि स्पेस नहीं होता था वहाँ पे, तो मैं एक जो ब्लैंक पेज होता है वो अटैच कर देती थी। ये मैंने पढ़ के ये समझा है। तो जब मैं मेंस लिखने गई हूँ तो मैंने बुक नहीं पलटी, मैंने सिर्फ वो ऊपर के टॉप पोर्शंस देखे हैं कि ये पढ़ के मैंने ये समझा था, ये समझा था, या ये लिखा है मैंने।
ओके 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 ओके।
और वो इतना कम लिखा है मैंने, मैं शेयर भी करूँगी अगर मुझे मौका मिलेगा तो। मैंने अपने एक टेलीग्राम चैनल भी बनाया हुआ है, तो मैंने उसमें उस चीज़ को शेयर किया है कि C G P S C with Shiksha नाम है, तो उसमें मैंने शेयर किया कि मैंने सैम्पल शेयर किया है कि ये सैम्पल है मेरा कि मैं कैसे नोट्स बनाती थी।
हम्म हम्म। क्या नाम है उनका बता दीजिए ताकि हाँ।
तो जो पूरा हिंदी का मटेरियल है उसको मैंने ऐसे पूरा समझा है, जैसे कि अगर एंग्लो फ्रेंच वॉर है तो एंग्लो फ्रेंच वॉर काफ़ी बड़ा सा उसमें दिया हुआ है, तो वो मैंने पढ़ लिया। मुझे इसमें क्या पॉइंट्स है जो एग्जाम में लिखना है, वो पॉइंट्स को बहुत ही शॉर्ट में, वर्ड्स में मैं कहूँगी, वो एरो बना बना के वो मैंने एक छोटा सा लिख के रख लिया।
हम्म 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 हम्म,
अब मैं जब भी उसको पढ़ूंगी तो मुझे पता होगा कि हाँ ये पॉइंट्स मुझे मेंशन करने हैं। अब अगर बड़े शब्दों में आ गया तो उसको एक्सपैंड कैसे करना है, छोटे शब्दों में आ गया तो कोई दिक्कत ही नहीं।
डन डन डन। मैं एक छोटे से एग्जांपल के जैसे गणेशा है ना तो गणेशा के फीचर्स हो गए तो मुकुट एक दंत अ, लंबोदर है ना फीट चूहा बस ये इतना को लग लो और बाकी आप फिर अपने हिसाब से उसको एक्सपेंड या वो करेंगे।
हम्म। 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 हाँ हाँ। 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 बस बस वही है। तो इतना डेवलप करना पड़ेगा थोड़ा, और ये आएगा प्रैक्टिस से। जितनी बार आप पढ़ेंगे, जितना आप टेस्ट लगाएंगे, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करेंगे, मतलब ना एक कोई ऐसा रूल नहीं है कि ये पढ़ लिया, रट लिया, उसको छाप दिया, ऐसा तो सब करेंगे ना, फिर आप अलग कैसे बनोगे? अलग बनने के लिए थोड़ा सा आपको कुछ नया तो करना पड़ेगा। अब ऐसा मैं नया मैं ये नहीं कह रही हूँ कि बहुत ज़्यादा करंट अफेयर भर दिया या कुछ आर्टिस्टिक कुछ कर दिया, ऐसा नहीं। और कलर पेन तो अलाउड ही नहीं है सी जी पी एस सी में।
हम्म।
तो कुछ एक ऐसा टेक्निक होता है, सबका होता है, सबका अलग होता है, तो ये टेक्निक काम करती है वहाँ पे। जैसे मैंने अपने पूरे मटेरियल को बस शॉर्ट कर दिया था, वो शॉर्ट ऐसे कि मटेरियल मेरा वही है, पर मुझे पन्ने पलटाने में सेकंड्स लगने हैं सिर्फ, क्योंकि मुझे सिर्फ ऊपर ऊपर का देखना है।
और वो भी ऐसा कि जो आपको समझ में आए।
बस।
ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है क्योंकि कई लोग क्या करते हैं नोट्स को ही वापस छाप देते हैं।
हाँ। हाँ छाप देते हैं।
वाई I am going ये इतना नहीं अब आपको अगर समझना तो बस गोइंग
<laughs> हाँ। हाँ। बस तो वैसा ही है। तो मैंने जब सैंपल शेयर किया ना तो कुछ लोगों ने मुझसे कहा कि मैम इसके पूरे नोट्स आप शेयर कर दीजिए। तो मैंने मैं कर तो दूँगी पर आपको समझ में आएगा कि नहीं आएगा?
ये आप ये आपके लिए नहीं है।
तो वो मैंने अपनी कोड लैंग्वेज में कुछ लिख दिया है। जैसे चेंजिंग को मैं पूरा चेंजिंग नहीं लिखती थी, चेंज ऊपर एंड लगा दिया, ठीक है, चेंजिंग।
हाँ हाँ। हाँ। जी हाँ ये तो
तो ऐसा करके मैंने बहुत छोटे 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 शब्दों में उसको एडजस्ट किया है। मेरे फिलोसफी का एक कंपाइलेशन है जो पूरा हिंदी में है, ठीक है।
हम्म।
अब वो पूरा जो कंपाइलेशन है वही पढ़ना है मुझे, क्योंकि वो क्रिस्प है एकदम, मुझे पता है। लेकिन अब मुझे तो इंग्लिश में लिखना है, और फिलोसफी भी एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग सब्जेक्ट हो जाता है, क्योंकि उसकी जो टर्मिनोलॉजीज है ना वो गूगल ट्रांसलेटर ट्रांसलेट नहीं कर पाता है, ठीक है। बाकी सब चीज़ें तो ट्रांसलेट हो जाएंगी, हिस्ट्री काफ़ी हद तक ट्रांसलेट हो जाएगी, पॉलिटिकली लक्ष्मीकांत पढ़ोगे तो ट्रांसलेट करना आ जाएगा, लेकिन फिलोसफी का ट्रांसलेशन सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग होता है। तो उसके लिए भी मैंने ना एक इंग्लिश की मार्केट में एक मटेरियल आता है वो ले लिया, उसको सिर्फ रीड किया मैंने, रीड करके वर्ड्स समझ लिए कि हाँ यहाँ पे ये वर्ड, और सबसे ज़्यादा समय मुझे फिलोसफी को ही ट्रांसलेट करने में लगा है, क्योंकि उसका एग्जैक्ट ट्रांसलेशन होना बहुत ज़रूरी है। जब वो प्रोफेसर्स चेक करेंगे, जो फिलोसफी के ही प्रोफेसर्स हैं, उनको पता है कहाँ पे क्या टर्मिनोलॉजी आनी है, तो आप बना नहीं सकते कुछ नया या कुछ दूसरी लैंग्वेज में उसको लिख नहीं सकते। जो शब्द का जो मतलब है वही लिखना पड़ता है। तो मैंने वो जो इंग्लिश का मटेरियल मैंने मार्केट से ले लिया, उसको केवल रीड किया। कोई एक टॉपिक मैं पकड़ती थी उसको ऐसे रीड कर लेती थी, रीड करने के बाद उसी को फिर मैं ट्रांसलेट करके, अब जो मेरे, मेरा जो मटेरियल है, मेरे मटेरियल को मैंने पढ़ा और उससे मैंने क्या समझा, उसको मैंने चार पॉइंट्स ऐसे एरो बना के लिख दिए। अब एग्जाम में जब मैं जाऊंगी तो मुझे सिर्फ वो देख के जाना है।
चार पॉइंट।
तो ऐसा मैंने किया था।